श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मेरे चैनल baatmanki पर आप सभी का स्वागत है। आप लोग भगवान शिव की पूजा में बेलपत्र जरूर चढ़ाते होंगे, क्योंकि भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र अति प्रिय है। बेलपत्र का दर्शन कर लेने मात्र से ही समस्त दुख दूर हो जाते हैं। कहा भी गया है कि दर्शनम बेलपत्रम स्पर्शम पापनाशम, अर्थात बेलपत्र का दर्शन और बेलपत्र को स्पर्श कर लेने मात्र से ही समस्त पापों का नाश हो जाता है। लेकिन बेलपत्र का इतना बड़ा महत्व क्यों है, क्या आप जानते हैं? बेलपत्र कितने प्रकार के होते हैं? आज हम आपको ऐसे विचित्र दल वाले बेलपत्र का दर्शन कराएंगे जो हमें सौभाग्य से प्राप्त होते हैं। कई ऐसे बेलपत्र होते हैं जिनकी 5 दल वाली पत्तियां होती हैं, 6 दल वाली पत्तियां होती हैं, 4 दल वाली पत्तियां होती हैं। आपको आसानी से 3 दल वाली बेलपत्र मिल जाती होंगी, लेकिन अगर सौभाग्यवश आपको एक दल वाली पत्ती बेलपत्र की मिल जाए तो आप उसे अनदेखा मत करना। उस एक दल बेलपत्री को अपने घर जरूर ले आना और लाकर महादेव के ऊपर समर्पित करके पूजा पाठ करके एक दल वाली बेलपत्री को अपने पास रख लेना। इससे आपको अनेकों लाभ होंगे। आपके घर में साक्षात महादेव का वास रहेगा। याद रखना, घर पर आप जहाँ भी पूजा करते हो, अपनी मनोकामनाएं भगवान से मांगने के लिए आते हो, वहीं पर इस बेलपत्र को सुरक्षित रख देना। इस एक दल वाले बेलपत्र का बहुत ही अधिक महत्व बताया गया है। यदि आपकी कोई मनोकामना है जो पूरी ही नहीं हो रही, आप काफ़ी परेशान चल रहे हैं, तो जैसे ही आपके घर में एक दल का बेलपत्र आएगा वैसे ही आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होने लगेंगी। आपके घर में कभी धन का अभाव नहीं रहेगा, सुख शांति संपन्नता का वास ही रहेगा। और यदि ऐसे ही आपको 4 दल वाले बेलपत्र मिल रहे हो, 5 दल वाले बेलपत्र मिल रहे हो, तो उनको अपने घर जरूर ले आना और उनको महादेव पर समर्पित करके महामृत्युंजय का मंत्र जाप करते हुए महादेव पर अर्पित करके उसे अपने पास रख लेना, क्योंकि बहुत सौभाग्यशाली होते हैं वो लोग जिन्हें महादेव की कृपा से ऐसे बेलपत्र मिलते हैं।